Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोग यहाँ पे मैरीन हीट बजट था उसको हम लोग डिस्कस किए हुए थे। दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे UPSC सिलेबस के अकॉर्डिंग हमारी मेंशन है salt budget of the ocean. तो हम लोग आज के इस वीडियो में यहाँ पे ओशियन की जो साल्ट बजट है उसको यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन इस डिस्कशन से पहले दोस्तों हम लोग बजट का सिंपल मतलब पिछले वीडियो में भी देखे थे, आज भी यहाँ पे देख लेते हैं। बजट का सिंपल मतलब होता है, इन पॉलिटिक्स में आप देखोगे तो गवर्नमेंट जो बजट पेश करती है उसका मतलब होता है वहाँ पे कि वहाँ पे इनकम गवर्नमेंट डिटेल देती है, कहाँ कहाँ से इनकम मिल रहे हैं और जो इनकम मिल रहे हैं उसका एक्सपेंडिचर क्या होगा उसका भी डिटेलिंग होता है। तो बजट में इनकम और एक्सपेंडिचर दोनों का डिटेल होता है और दोनों के यदि माइनस करोगे तो एक साल में यहाँ पे जीरो आएंगे, यानी इनकम गवर्नमेंट जितनी होती है, एक्सपेंडिचर जितनी होती है और बोरोइंग जितनी होती है उसको यदि माइनस करोगे एक्सपेंडिचर और इनकम में तो यहाँ पे नेट जीरो आएगा। ये वन ईयर की बात होती है, ठीक है। पॉलिटिक्स में बजट वन ईयर को कैलकुलेट किया जाता है, लेकिन Geography में आप देखोगे तो Geography में वन ईयर का नहीं होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पे साल्ट बजट आप ओशियन आप देखेंगे तो नेट जो साल्ट होगी ओशियन में वो लगभग में सेम होगा, ना ही बहुत ज़्यादा इंक्रीज होगा ना ही बहुत ज़्यादा डिक्रीज होगा। लेकिन ये हमारा जो नेट समेशन है वो हमारा वन ईयर का नहीं होगा, ये मिलियंस ऑफ ईयर का होता है। जैसे कि आप अर्थ बजट में भी हम लोग देखे थे कि अर्थ का जो बजट होता है डेली का नहीं होता, ना ही ईयरली का होता है। ये हमारी सैकड़ों सालों का यदि आप देखोगे तो वहाँ पे नेट जो इनकमिंग जो हीट होती है और एक्सपेंडिचर जो होती है, आउटगोइंग हीट होती है, दोनों का माइनस जीरो होता है। तो यहाँ पे बजट हम Geography में मिलियंस ईयर की बात करते हैं, ना कि ईयरली की बात करते हैं। तो चलो दोस्तों, आज हम लोग देख लेते हैं जो ओशियन की साल्ट बजट है उसका डिटेलिंग। इसका मतलब यहाँ पे ओशियन में साल्ट कहाँ से आते हैं और ओशियन के साल्ट कहाँ जाते हैं, दोनों को हम लोग यहाँ पे देखेंगे। लेकिन इससे पहले दोस्तों यहाँ पे आप बताओ कि साल्ट बजट और सैलिनिटी में डिफरेंस क्या है, क्योंकि सैलिनिटी भी हम लोग पढ़े हुए थे और साल्ट बजट अभी भी पढ़ रहे हैं, तो दोनों में डिफरेंसेस क्या है। देखो, सैलिनिटी में हम लोग क्या देखे हुए थे कि जो हमारे प्रोपोर्शनल कितना है साल्ट का वो हमारे सैलिनिटी होता था, यानी कि सैलिनिटी की डिफरेंस हम देखे थे कि जो हमारे 1000 ग्राम जो हमारे ओशियन की वाटर है उसमें कितना ग्राम हमारा साल्ट है वो हमारा सैलिनिटी होता था। तो जनरली हम देखते थे 35 ग्राम हमारी साल्ट होती थी पर thousand gram of ocean water, तो सैलिनिटी हमारी 35 होती थी। तो यहाँ पे हम लोग साल्ट बजट में क्या देखते हैं, साल्ट बजट में टोटल साल्ट देखते हैं कि टोटल साल्ट हमारी ओशियन में बढ़ रही है या घट रही है, उसकी हम बात करते हैं, ना कि प्रोपोर्शनल की बात करते हैं। वैसे तो सैलिनिटी हमारी ओशियन में डिक्रीज कर रही है क्योंकि हम लोग देखे थे ग्लोबलाइजेशन हो रहा है, सॉरी ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है, उसके चलते ग्लोबल वार्मिंग के चलते हमारी पोलर की जो आइसेस हैं वो हमारी इंक्रीज सॉरी पिघल रही हैं और पिघलने की वजह से फ्रेश वाटर ओशियन में ज़्यादा बढ़ रहे हैं, इसकी वजह से सैलिनिटी हमारा डिक्रीज हो रहा है। लेकिन साल्ट बजट में आप देखोगे तो टोटल साल्ट ओशियन में हमारा इंक्रीज हो रहा है। क्यों? क्योंकि हम लोग देखेंगे यहाँ पे बहुत ज़्यादा जो लिथोस्फीयर से हमारी या लैंड से जो साल्ट है वो हमारा डिस्चार्ज होके ओशियन में आ रहा है। तो साल्ट टोटल कंटेंट ओशियन का बढ़ रहा है बट सैलिनिटी हमारा डिक्रीज हो रहा है। तो दोनों में अंतर है। I hope यहाँ पे आपका अंतर क्लियर हो गया होगा। तो चलो दोस्तों, साल्ट बजट को हम लोग डिटेल में यहाँ पे स्टडी करते हैं। तो वैसे जैसे हीट बजट में हम लोग देखे थे, तो यहाँ पे साल्ट भी आप देखोगे तो ओशियन की जो साल्ट है रिमेन सेम होता है ओवर द लार्जर ड्यूरेशन, इसी को बोलते हैं साल्ट बजट। लेकिन ओशियन में जो साल्ट होती है या सैलिनिटी होती है वो कहाँ से मिलते हैं, सोर्सेज क्या होते हैं? तो देखो ओशियन में साल्ट तीनों इन्वायरमेंट के जो कंपोनेंट है उससे मिलते हैं, लिथोस्फीयर से भी मिलते हैं, एटमॉस्फेयर से भी मिलते हैं, बायोस्फीयर से भी मिलते हैं। अब देखो लिथोस्फीयर से कैसे मिलते हैं। लिथोस्फीयर में आप देखोगे साल्ट कहाँ पे होता है, साल्ट जनरली रॉक्स में होता है, ठीक है। अब देखो सॉल्ट कहाँ होता है, रॉक्स में होता है। अब रॉक में आप देखोगे रॉक का वेदरिंग होता है। वेदरिंग कैसे होगा, बायोलॉजिकल भी होगा, फिजिकल भी होगा, मैकेनिकल, किसी तरह से वेदरिंग होगा। तो वेदर्ड जो रॉक होंगे, जैसे मान लो हमारा बारिश होता है, बारिश में सी ओ टू की मात्रा होती है, आ, सल्फर की मात्रा होती है, तो हमारे एसिडिक हमारा थोड़ा होता है, बारिश की जो पानी होती है एसिडिक होती है। जब हमारा रॉक में पड़ता है तो एसिड और रॉक में यहाँ पे केमिकल रिएक्शन हो जाते हैं और रॉक हमारा टूट जाता है। और टूटने से रॉक में जो भी हमारा साल्ट की मात्रा होंगी वो हमारी पानी में डिसॉल्व हो जाएंगी, क्योंकि साल्ट हमारी पानी में डिसॉल्व होती है। अब जो पानी में डिसॉल्व हो जाएंगी वो रिवर के पानी में थोड़ी मात्रा साल्ट होगी, तो इस सरफेस रन ऑफ से होकर रिवर जब ओशियन में जाएगी तो साल्ट एक्चुअली आप देखोगे रॉक से होते हुए हमारे ओशियन में चली जाती है। तो लिथोस्फीयर से हमारी क्या होती है, आ, रिवर के द्वारा सरफेस रन ऑफ के द्वारा हमारे ओशियन में जाती है। इसके अलावा वेव, वेव जो होते हैं, जो ओशियन वेव होते हैं, वो भी हमारी जो शोर लाइन की जो रॉक्स होते हैं उसको वेदरिंग करते हैं, उसको इरोजन करते हैं। इरोजन करने के बाद जो भी रॉक होती है वो भी हमारे ओशियन में चली जाती है। तो सरफेस रन ऑफ से वेव के जो इरोजन से भी जाती है। इसके अलावा देखोगे वोल्केनो जो ओरिजिन होती है, लिथोस्फीयर जो प्लेट होती है, चाहे हमारा ओशियन हो या हमारे लैंड पे हो, वोल्केनो जो ओरिजिन होती है आ, उससे हमारा भी सॉल्ट हमारा बाहर निकलता है, फिर भी वो हमारा ओशियन में चला जाता है। तो लिथोस्फीयर मेजर हमारा सोर्स है ओशियन के साल्ट का। अब देखो एटमॉस्फेयर कैसे है। एटमॉस्फेयर में वैसे तो हमारी जो रेन होती है उसमें साल्ट की मात्रा नहीं होती है, लेकिन यहाँ पे आप देखोगे एटमॉस्फेयर में जो डस्ट होते हैं तो डस्ट में तो साल्ट की मात्रा होती है। तो डस्ट जैसे मान लो सहारा के जो मरुस्थल है, जो डस्ट उठते हैं, बहुत ही ज़्यादा डस्ट उठते हैं, हज़ारों किलोमीटर तो ऊपर जाते हैं, तो डस्ट में साल्ट की मात्रा होती है और वो धीमे धीमे जाके ओशियन में जाके सिंक होती है, ओशियन में जाके गिरती हैं, तो डस्ट से भी हमारा ओशियन में साल्ट बढ़ते हैं, एटमॉस्फेयर से हमारा साल्ट मिलता है ओशियन को।
अब देखो बायोस्फीयर में क्या होती है, कुछ जो मैरीन ऑर्गेनिज्म होते हैं वो हमारे क्या करते हैं, साल्ट को कंटेंट करते हैं, साल्ट को इकट्ठा करते हैं। जब वो डेड होते हैं, डेड होने के बाद उनकी जो बॉडी होती है डिकम्पोज होती है, साल्ट हमारा अलग हो जाता है और ओशियन के बॉटम में या ओशियन के वाटर में सॉल्ट फिर यहाँ से मिल जाता है। तो बायोस्फीयर भी हमारा साल्ट मेजर सोर्स है ओशियन का, एटमॉस्फेयर भी है और हमारा लिथोस्फीयर भी है, तीनों से ओशियन को सॉल्ट मिलती है। अब देखो इनकमिंग हमको पता चल गया सॉल्ट कहाँ से मिलती है। अब हम आउटगोइंग की बात करें, यानी कि ओशियन के सॉल्ट फिर निकल के जाती कहाँ है, लिथोस्फीयर में कैसे पहुँचती है। तो अभी तो हमारा बोल सकते हैं ह्यूमन जो सॉल्ट निकालता है बहुत ही बहुत ही कम मात्रा में होता है, उसको आप ना ही इंक्लूड करो कैलकुलेशन में तो हमारा बेहतर होगा, क्योंकि बहुत ही कम साल्ट निकालता है ओशियन से। लेकिन ओशियन से नेचुरली सॉल्ट लिथोस्फीयर में कैसे जाता है, देखो धीमे धीमे सॉल्ट क्या होता है, एक सेपरेशन होके ओशियन के बॉटम में जमा हो जाता है। ओशियन के बॉटम में जमा होगा तो वहाँ पे रॉक्स रॉक्स में आ जाते हैं, ओशियन ओशियनिक सॉल्ट रॉक में आ जाएंगे। अब रॉक धीमे धीमे किसी तरह से टेक्टोनिक अपलिफ्टमेंट होते हैं या टेक्टोनिक प्लेट, या यहाँ पे आप बोल सकते हो कि आ, किसी भी तरह से टेक्टोनिक एक्टिविटी से हमारे लिथोस्फीयर में ऊपर आ जाते हैं, ओशियन में जो सॉल्ट है रॉक के फॉर्म में ऊपर आ जाते हैं। अब ये भी लिथोस्फीयर में आ जाएंगे, फिर से हमारा इरोजन होगा उस सॉल्ट का, सरफेस रन ऑफ से फिर से ओशियन में चले जाएंगे। तो इस तरह से साइकिल यहाँ पे बन जाता है, यानी कि ओशियन में लिथोस्फीयर से सॉल्ट जाता है ओशियन में, ओशियन से टेक्टोनिक अपलिफ्टमेंट होती है, फिर हमारा लिथोस्फीयर में सॉल्ट आ जाता है। इस तरह से हमारा मिलियंस ईयर में आप बोल सकते हो कि हमारे सॉल्ट की सर्कुलेशन होती रहती है और ओवरऑल यहाँ पे सेम है ओशियन की सॉल्ट। यही हमारा होती है दोस्तों सॉल्ट की बजट। वैसे आप जनरलाइज आप करोगे, यहाँ पे थोड़ा सा और देख लेते हैं, Salt बजट तो हम लोग डिस्कस कर लिए, लेकिन जनरलाइज आप करोगे तो सैलिनिटी हमारा इंक्रीज करती है डेप्थ के साथ। हम लोग सैलिनिटी आप जो सैलिनिटी हम लोग ओशियन डिस्कस किए थे उसको भी उसमें हम लोग डिस्कस किए हुए थे। और हमारा सैलिनिटी डिक्रीज करती है इंक्रीज ऑफ लैटिट्यूड, यानी कि पोलवर के आप जाओगे तो सैलिनिटी हमारा डिक्रीज करेगी। यहाँ पे साल्ट बजट की बात नहीं हो रही, सैलिनिटी की बात हो रही है। और जो ओशियन की जो साल्ट है वो हमारा क्या है, यहाँ पे आ, करंट के थ्रू यहाँ पे मिक्सिंग होती है, यानी कि ओशियन की जो करंट होती है या अपवेलिंग होती है, डाउनवेलिंग होती है, इससे भी सैलिनिटी हमारा इंक्रीज या डिक्रीज होती रहती है। तो ये हमारा सैलिनिटी के बारे में था, लेकिन साल्ट के बारे में हम लोग साल्ट बजट के बारे में हम लोग पिछले स्लाइड में डिस्कस कर लिए थे। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। आई होप यहाँ पे जो हम लोग डिस्कस किए हैं आपको यहाँ पे वीडियो पसंद आए होंगे। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.